हेलो गाइस, तो welcome back to my channel technical Pirie. तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है new update Facebook three lines option not showing. तो मैं भी आपको बताऊंगा कि अगर आपका फेसबुक पर यहाँ पर थ्री लाइंस का ऑप्शन नहीं दिखा रहा है तो आप उस प्रॉब्लम को यहाँ पर कैसे सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर फेसबुक को ओपन करके दिखाऊंगा। फेसबुक को जब भी आप यहाँ पर ओपन करते हो, ओपन करने के बाद आप देखते हैं यहाँ पर आपको एक थ्री लाइन्स का ऑप्शन दिया हुआ है, दिया हुआ है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्या हो रहा है कि बहुत सारे लोगों को अभी यहाँ पर रिसेंटली ये प्रॉब्लम आ रहा है कि आपको यहाँ पर थ्री लाइन्स का ऑप्शन जो है नहीं दिखा रहा है। अगर आपको कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ रहा है तो आप उस प्रॉब्लम को यहाँ पर कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सिंपल सा मैं आपको यहाँ पर सेटिंग्स बताऊंगा। ये करने से आपका प्रॉब्लम जो है अभी यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले क्या करना है, आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको एक बार सर्च कर लेना है यहाँ पर फेसबुक। फेसबुक को सर्च करने के बाद आपको चेक कर लेना है कि फेसबुक की तरफ से कोई भी न्यू अपडेट वगैरह आया हुआ है कि नहीं। अगर फेसबुक की तरफ से कोई भी न्यू अपडेट वगैरह आया हुआ है तो आपको अपडेट जो है कर लेना है। अपडेट करने से आपका प्रॉब्लम जो है वहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। अपडेट करने के बाद भी और भी आपको यहाँ पर सेटिंग जो है कर लेना है। तो कैसे सेटिंग्स करना है, सबसे पहले आपको फ़ोन को जो सेटिंग दिया हुआ है आपको उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे पर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हुआ है, ये हो गया आपका ऐप्स, तो आपको इसको क्लिक करना है। ऐप्स को यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद आपको मिल जाएगा मैनेज ऐप का ऑप्शन, तो आपको मैनेज ऐप को भी ओपन कर लेना है। मैनेज ऐप को यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे पर आपको सर्च कर लेना है फेसबुक। तो स्क्रॉल डाउन करके नीचे पर ही आपको यहाँ पर फेसबुक का ऑप्शन दिया हुआ है, आपको इसको क्लिक करना है। तो आपको क्या करना है, आप देखते हैं यहाँ पर जो दिया हुआ है ऐप परमिशंस का ऑप्शन, तो आपको ऐप परमिशंस को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो भी फेसबुक की तरफ से आपको परमिशंस वगैरह मांगा जा रहा है सभी परमिशंस को आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको चेक कर लेना है कि आपने यहाँ पर सभी को अलाउ किया हुआ है कि नहीं। अगर आपने यहाँ पर सभी को अलाउ नहीं किया हुआ है तो सभी को जाकर आपको अलाउ जो है कर देना है, ठीक है। जो भी फेसबुक की तरफ से आपको परमिशंस वगैरह मांगा जा रहा है। अलाउ करने के बाद क्या करना है, अभी आपको चला जाना है आपका फेसबुक पर, ठीक है। फेसबुक का जो एप्लीकेशन दिया हुआ है आपको उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, आप देखते हैं यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया जा रहा है, ये हो गया आपका थ्री लाइन्स का ऑप्शन, ठीक है। तो आपको थ्री लाइन्स को क्लिक कर लेना है। थ्री लाइन्स को क्लिक करने के बाद क्या करना है, आप देखते हैं यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे पर आपको मिल जाएगा यहाँ पर सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, तो आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी को भी क्लिक कर लेना है। सेटिंग्स एंड प्राइवेसी को क्लिक करने के बाद आपको मिल जाएगा यहाँ पर सेटिंग्स का ऑप्शन, तो आपको सेटिंग्स को भी क्लिक कर लेना है। सेटिंग्स को यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। नीचे पर आपको मिल जाएगा यहाँ पर नेविगेशन बार, तो आपको नेविगेशन बार को क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप देखते हैं यहाँ पर दिया हुआ है कस्टमाइज द बार, ठीक है। तो अभी आपको इसको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप देखते हैं यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शंस वगैरह दिया हुआ है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको सभी को यहाँ पर ऑटो जो है कर देना है। ऑटो कैसे करना है, ऑटो पर ही आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अगर आपको ऑटो नहीं है आपको इसको क्लिक करना है। अगर आपने यहाँ पर पिन या हाइड करके रखा हुआ है सभी को जाकर आपको यहाँ पर ऑटो पर क्लिक कर देना है। ऑटो पर क्लिक करने के बाद आपको एक बार बैक चला जाना है। बैक जाने के बाद आपको मिल जाएगा यहाँ पर मैनेज नोटिफिकेशन डॉट, तो आपको इसको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप देखते हैं ये हो गया आपका मेनू का ऑप्शन, यही है थ्री लाइन्स का ऑप्शन।
अगर आपने इसको टर्न ऑफ करके रखा हुआ है तो आपको ये ऑप्शन जो है नहीं आएगा, थ्री लाइन्स का ऑप्शन। तो इसके लिए क्या करना है, आपको इसको यहाँ पर टर्न ऑन कर देना है और आपको सभी को भी चेक कर लेना है कि आपने यहाँ पर टर्न ऑन करके रखा हुआ है कि नहीं, ठीक है। अगर आपने यहाँ पर टर्न ऑन नहीं किया हुआ है तो सभी को जाकर आपको टर्न ऑन कर देना है। टर्न ऑन होते ही क्या होगा कि आपको जो यहाँ पर थ्री लाइन्स का ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिखा रहा था, जब आप इसको टर्न ऑन करते हो, ठीक है, ये जो टर्न ऑन करते हो यहाँ पर जो ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पर टर्न ऑन होने से क्या होगा कि आपको ये थ्री लाइन्स का ऑप्शन जो है वहाँ पर ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आने के बाद क्या करना है, फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करने के बाद ही आपको फिर से फेसबुक को ओपन करना है। फेसबुक को ओपन करने के बाद अभी आपको चेक कर लेना है कि आपका यहाँ पर थ्री लाइन्स का ऑप्शन जो है इनेबल हुआ कि नहीं हुआ। ये करने से आपका प्रॉब्लम जो है यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको ये करने के बाद भी अभी तक आपका प्रॉब्लम जो है यहाँ पर सॉल्व नहीं हो पा रहा है तो आपको क्या करना है, चला जाना है डायरेक्ट होम पेज। होम पेज पर जाने के बाद आपको जो फेसबुक का जो एप्लीकेशन दिया हुआ है आपको उसको एक बार अनइंस्टॉल करना है। अनइंस्टॉल करने के बाद फिर से री इंस्टॉल करना है। री इंस्टॉल करने से भी आपका प्रॉब्लम जो है यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर कौन सा कौन सा सेटिंग्स वगैरह बताया हुआ है, सभी सेटिंग्स को फॉलो करना है। फॉलो करने से आपका प्रॉब्लम जो है यहाँ पर अभी सॉल्व हो जाएगा। तो आप ऐसे कर कर इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर सकते हैं। तो यही था आज का प्रोसेस। Thanks for watching.